नमस्कार, प्रणाम, स्वागत है आपका प्यारे से चैनल Techby SP में। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे UPSC IAS pre exam के कट ऑफ को लेकर के, सेफ स्कोर के लेकर के। बहुत सारे भाई कमेंट करके पूछ रहे हैं कि सर आखिर कितना सेफ स्कोर होना चाहिए, कितना कट ऑफ मार्क्स आएगा, आप बताइएगा परफेक्ट एनालिसिस करके। तो मैंने एक दो वीडियो आप लोगों के लिए बनाया भी है प्यारे साथियों। तो बहुत सारे भाइयों के सर्वे के अनुसार मैंने इस बार जो परफेक्ट एनालिसिस करके आप लोगों के बीच में लाया हूँ। इस वीडियो के बाद शायद मैं कट ऑफ पे वीडियो नहीं बनाऊंगा प्यारे साथियों, फिर उसके बाद आंसर की से अपडेट कोई आएगा तभी वीडियो बनाऊंगा। लेकिन इस बार जो कट ऑफ मैं बता रहा हूँ प्यारे साथियों, आप लोग लिख करके रख लीजिए कोने में, आप लोगों का कट ऑफ इसी के आसपास जाएगा, इसे प्लस टू या माइनस टू, इससे ज़्यादा कुछ आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेरा छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर अभी तक नए हैं तो चैनल को लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जो है दबा लीजिएगा। इससे क्या होगा, UPSC IAS से जितनी भी अपडेट आएंगी सबसे पहले आपको देखने और सुनने को मिलेगा। जैसा कि मैं आपको अगर बता देना चाहता हूं दोस्तों, सी सेट में बहुत सारे भाई कह रहे हैं कि सर क्या सी सेट का मार्क्स भी जोड़ा जाएगा? तो ऐसा नहीं है भाई मेरे कि सी सेट का मार्क्स भी देखा जाता है लेकिन जोड़ा नहीं जाता है, क्योंकि दोस्तों जब सी सेट आपका क्लियर रहेगा तभी आपकी जो है जीएस फर्स्ट की कॉपी चेक होगी, अदरवाइज आपकी कॉपी चेक नहीं होगी। अब बहुत सारे भाई कह रहे होंगे अब तुम हमें ये ज्ञान मत दो कि कब कॉपी चेक होती है। तो भाई अभी बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो पहली बार एग्जाम दे रहे हैं या दूसरी बार दे रहे हैं, लेकिन अभी तक उनको यह नहीं पता है कि सी सेट का मार्क्स जो है जोड़ा जाता है कि सी सेट में सिर्फ कंपलसरी मार्क्स चाहिए पासिंग के लिए। तो प्यारे साथियों मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, सबसे पहले आपको जो है सी सेट का पेपर क्लियर होना चाहिए, तभी आपकी जो है जीएस फर्स्ट की कॉपी चेक होगी, तभी आपके जो है मार्क्स कट ऑफ आएंगे। अदरवाइज अगर आप सी सेट में फेल रहेंगे तो आपकी चेक कॉपी चेक ही नहीं होगी, चाहे आप जीएस में 100 में 100 क्वेश्चन करके आएंगे, सी सेट में अगर आप 33% नहीं पाते हैं तो आपकी कोई फ़ायदा नहीं है प्यारे साथियों। तो इस बात का क्लियर हो जाना चाहिए कि आपका अगर सी सेट में मैं बात कर लेता हूँ 25 क्वेश्चन अगर आप सही कर दिए हैं तो आप बिल्कुल एकदम सेफ हैं, बिल्कुल भी आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। रही बात प्यारे साथियों की कट ऑफ क्या जाएगी, मार्क्स कितना जाएगा, तो मैंने आप लोगों को बताया था, मैंने आप लोगों को एक बार कट ऑफ एनालिसिस करके बताया था 2018 से लेकर के 2023 तक का कट ऑफ आप लोगों ने देखा भी होगा जो कट ऑफ बताया था। लेकिन दोस्तों सर्वे के मुताबिक इस बार जो कट ऑफ जा रही है बहुत परिवर्तन हो रहा है आप लोगों के कट ऑफ में। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कितनी कट ऑफ जाएगी। जनरल की कट ऑफ की बात कर लेता हूँ दोस्तों, जनरल की जो कट ऑफ जाएगी प्यारे साथियों इस बार आप इसको नोट करके रख लीजिएगा, 74 से लेकर के 76 के बीच में इसका प्लस टू या माइनस टू कर लीजिए, इससे ज़्यादा कट ऑफ तो नहीं देखने को मिलेगा, मैं दावे के साथ कहता हूँ। 74 से 76 और इससे प्लस माइनस कर सकते हैं, प्लस टू बढ़ा सकते हैं। क्यों दोस्तों मैं कह रहा हूँ एक्यूरेट कट ऑफ तो बता नहीं पाऊँगा कि सेम आयोग तो हूँ नहीं कि मैं वही कट ऑफ बताऊँगा, लेकिन हाँ एक अनुमानित कट ऑफ मेरा यही है कि 74 से लेकर के 76 के बीच में आपका कट ऑफ जाने वाला है। अब रही बात प्यारे साथियों आपकी ओबीसी की कट ऑफ की, तो ओबीसी का जो कट ऑफ रहेगा, ओबीसी का कट ऑफ वही बात कर लेते हैं तो सत्तर से ले लीजिए आपको बहत्तर प्लस टू माइनस टू कर लीजिए, आपका ये ओबीसी की कट ऑफ रहेगी। इस चीज़ को आप गांठ बांध के रख लीजिएगा, एक कोने में स्क्रीनशॉट लेकर के मेरा रख लीजिएगा कि कट ऑफ क्या जाएगी। और बात करते हैं अब एससी की, तो एससी की जो कट ऑफ जाएगी प्यारे साथियों वो छियासठ से लेकर के अड़सठ के बीच में रहने वाली है। इसमें भी आप प्लस टू माइनस टू कर लीजिएगा। दोस्तों प्लस टू माइनस टू मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इससे प्लस टू माइनस टू हो सकता है, इसकी संभावना है। ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, ना कि रियल कट ऑफ है, तो कुछ भी हो सकता है। लेकिन कुछ भी का मतलब ये नहीं कि दस मार्क्स पंद्रह मार्क्स ज़्यादा जाएंगे, बस प्लस टू या माइनस टू कम हो सकता है, इससे ज़्यादा कम या बेसी नहीं हो सकता है। एसटी की बात कर लेता हूँ प्यारे साथियों, एसटी की कट ऑफ की, तो वो वहीं आपके जाएंगे चौंसठ से लेकर के छियासठ के बीच में जो है एसटी की कट ऑफ रहने वाली है। ये आप लोग लिख कर ले लीजिए। तो आशा करता हूँ मेरा वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। अगर वीडियो मेरा पसंद आया हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। धन्यवाद, जय हिंद।